हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Guldasta में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आंवले की chutney कैसे बनाएँ ये बताने जा रही हूँ। तो आइए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या लेना है। सबसे पहले हमें चाहिए amla. amla 250 ग्राम है हमारा, इसे मैं अच्छे से धोकर साफ कर ली हूँ। और हमें चाहिए एक गड्डी हरा धनिया, इसे भी हमें अच्छी तरह से धोकर साफ कर लेना है। इसके साथ हमें चाहिए namak और hari mirch. तो आइए शुरू करते हैं chutney बनाना। ये मैं आंवले को धो करके अच्छे से पोंछ ली हूँ और अब इसे हमें छोटे-छोटे टुकड़े में सा-, सारे आंवले को काट लेना है। तो इसके लिए हम, अ, इसे चाकू से हल्का सा प्रेस करके और छोटा-छोटा टुकड़ा इसका हम काट लेंगे। इसमें आप देख रहे होंगे आंवले में कि एक छोटा-छोटा सा लाइन जैसा बना हुआ है इसमें। तो जहाँ पर ये लाइन बना हुआ है वहीं पे आप चाकू रख करके हल्का सा प्रेस करेंगे तो ये खुद ब खुद कट, कट जाता है। बहुत ज़्यादा इसमें मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो इस तरह से काटते हुए हमें सभी, अ, आंवले को, अ, काट लेना है। और आप देख सकते हैं कि ये आसानी से कट रहा है, इसमें बहुत ज़्यादा हमें कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं हुई है। ये देखिए हमारा amla सारा कट चुका है। तो अब हमें इसे धनिए के साथ पीस करके इसकी chutney बना लेनी है। तो आइए chutney बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम, अ, मिक्सी के पॉट में हमें लेना है आ-, कटे हुआ amla और धोकर अच्छे से धोकर के कटा हुआ dhaniya patta. Dhaniya patta जब आप कभी भी किसी chutney के लिए ले तो उसके डंठल को रहने दें, डंठल नहीं फेंके। इसके सारे मोटे-मोटे डंठल अगर आप chutney में डालेंगे तो इसकी एक बहुत ही अच्छी सी खुशबू आती है हमारे chutney में। अब हमें लेना है hari mirch. hari mirch मैं यहाँ पे 3 ली हूँ और अगर आपको ज़्यादा तीखा चाहिए तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं या कम भी कर सकते हैं। और हमें यहाँ लेना है स्वाद अनुसार namak. इन सभी में थोड़ा सा पानी डाल करके मिलाकर हमें एक गाढ़ा सा पेस्ट बनाना है। इसका chutney हमें गाढ़ा ही पीसना है, हमें इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं पीसना है। ये देखिए हमारा chutney पीस के तैयार है और इसी तरह से आपको भी, अ, थिक chutney ही पीसना है। इसे आप आराम से बना करके फ्रिज में रख दें, ये ख़राब नहीं होता है और आप इससे एक सप्ताह तक कम से कम ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा आप निकालें और यूज़ करें, ये काफ़ी सेहतमंद है हमारे लिए। स्वाद के अलावा ये chutney काफ़ी सेहतमंद भी है। आंवले से हमें कई प्रकार का विटामिन, मिनरल, प्रोटीन और fibres मिलता है। ये जाड़े के मौसम में हमारे शरीर को भी गर्म रखता है। ये ब्लड प्यूरीफायर का भी काम करता है, इम्यूनिटी हमारा इम्प्रूव करता है। ये हमारे स्किन और बालों के लिए भी काफ़ी अच्छा है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये chutney स्वाद के साथ-साथ कई तरह के गुणकारी तत्व भी हैं इसमें। तो इसे आप अपने खा-, रोज़ के खाने में ज़रूर से शामिल करें।
तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो आप इसे ज़रूर बनाएँ, खाएँ और हमें भी कमेंट करके बताएँ कि ये आपको कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन के लिए बेल को प्रेस कर लें। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए स्वाद के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक यू.